हाई फ्रेंज नमस्कार आज का यह जो ब्लोग है हम लोग जा रहे हैं भूबनेश्वर से राइपूर की और और हम अब पहुंच गये हैं भूबनेश्वर एरपूर्ट पे और यहां पे हम अपना इडेंटिफिकेशन करने के बाद हम अंदर की और जा रहे हैं अंदर हमारा इसका भी जेक इन हो गया है वह सीटूटी चेक हो गया है इसके बाद हम आगे हैं वह अपनेश्वर के लाउंच में और इसकी फैसलिटीज यह है कि आपके पास आपकर का एकसस है तो कहीं पर दो रुप्या कोई कर से कोई कार से 25 रुप्या जिस तरह का फैसलिटीज कार मे उप्या है तो यहीं पर यूज किया जाए और यह है इसका वेटिंग अरिया जहां पर आपको ड़िट करना है आपका जा पास आए आपको अंदर जाना है तो अब हम आके पहुंच गये हैं प्लेन में प्राइट में बहुत सके हैं और हम यहां आपने सुट में बैठ गए लोगों को देख रहे हैं वो किस तर से आ रहे हैं और कैसे सेटल हो और हम अपना एंजोई कर रहे हैं इसके बार हम क्या कर रहे हैं पूरा से सेल्फी ले रहे हैं ताकि यह आपको यह दिखा सके है कि रूपीट के उचाये पर उड़ान भरेंगे फिज़ा लवीशा चंचल लड़ेिस जेलिवें बोर्ण बॉण फैकर है और ठाहू कि विह कानगे प्रकिरश करने टिखार था और इधर उदर की चीज़े कर रहा था कि पूरा बोर रहा था एक घंटे के बाद हम राइपूर स्टेशन पहुंच गयते हैं और यह पूर ऐसे मेनेज करके रखा गया है राइपूर के एरिया में यह स्टेट में बोच सब्सक्राइब ना हर कोई चीज को मत्यों ट्राइवल के थीम में ही बनाते हैं और यह पर इंका फोटो सेशन चड़ता है तो थीम में बनता है और वह जो है हम लोग अपने लोगेज एरिया के पास हमारा लोगेज जब आएगा हम यहां से उठाएंगे फिर हम अपने होटल की और वोट करेंगे तो शाहिए यहां पर हमारा यह किया है और यह लोगेज एक लोगेज उठ गया है और एक बेग उठने वाला है यह एरपोर्ट का बहार का कुछ सीन इस तरह से दिखता है और हम निकल चुके हैं आप में होटल की ओर जाते वक्त यह गाड़ी हमें लेके जा रहा है और अब इसके बाद जो आने वाला यह दो होटिल का आउट्डर भी हो जो स्विंग पूल है यहां बैठ के आप मज़ा कर सकते हैं यह रेस्ट्रोडाइब का ओपन लांज के तरफ है और यहां पर राज में बहुत अच्छा पाटी भी होता है